वाठोड़ा पुलिस थाने के तुलसीनगर स्थित नाले के पास एक पेड़ से फांसी के फंदे से लटका हुआ एक युवक का शव मिला है, जिसके बाद परिसर में हड़कंप मच गया। मृतक की पहचान सुनील सारथी उम्र 21 वर्ष के रूप में हुई है।
जानकारी के मुताबिक मृतक स्वामी नारायण मंदिर में कुक का काम करता था। हालांकि अभी तक ये नहीं पता चल पाया है कि युवक ने आत्महत्या क्यों की। मिली जानकारी के अनुसार एक दक्ष नागरिक ने शुक्रवार सुबह करीब 11 बजे पुलिस को सूचना दी थी कि तुलसी नगर स्थित ललित पब्लिक स्कूल के पीछे नाले के पास एक युवक का शव पेड़ के साथ फांसी के साथ फंदे पर लटका हुआ है। इसी सूचना पर वाठोड़ा पुलिस की टीम ने घटनास्थल पर पहुंची। जांच के दौरान ही मृतक के पास एक मोबाइल फोन मिला, जिसके माध्यम से उसकी पहचान स्पष्ट हुई। मृतक मंदिर के सर्वेंट क्वार्टर में ही रहता था। बीती रात करीबन एक बजे पानी पीने के बहाने सुनील कमरे से बाहर निकला था और उसके बाद सुबह तक वो वापस ना लौटा। पुलिस ने शव का पंचनामा कर उसे पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेज दिया है और आकस्मिक मौत का मामला दर्ज कर आगे की जांच कर रही है। INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।